हेलो गाइस, अगर आपको यहाँ पे google Translate के एप्लीकेशन पर इस तरीके से problem आता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं can't translate, check your connection and try again, तो इस तरीके से आपको problem आ रहा है। और ये जो problem रहता है वो इंटरनेट Connection का रहता है। ओके, बट कभी-कभी आप जो है अपने फ़ोन पर डेटा वगैरह को ऑन करते हैं, वाईफाई वगैरह यूज़ करते हैं, तब भी आपको इस तरीके से problem आता है। ओके, तो इस problem को आपको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, बेसिकली ये जो problem रहता है वो इंटरनेट का रहता है। अगर आप अपने फ़ोन पर नेट को ऑन करके जो है यूज़ करेंगे तो आपको ये problem नहीं आएगा। बट अगर आपको फिर भी problem आ रहा है तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे जाना है और उसके बाद यहाँ पे आपको मैनेज एप्लीकेशन पे जाना है और यहाँ पे आपको इस तरीके से translate लिख के आपको सर्च कर देना है। तो इस तरीके से जो है आप translate लिखिए, तो फिर उसके उसके बाद जो है आपके फ़ोन पर Google Translate आएगा, तो आप उसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको रेस्ट्रिक्टेड डेटा यूसेज पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन पर इस तरीके से आपको इनेबल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे वाईफाई मोबाइल डेटा को इनेबल करके ओके करना है। जैसे ही आप ओके करेंगे दोस्तों, तो फिर आपके फ़ोन पर ये जो problem आ रहा था वो problem आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी और इस तरीके से आप उस problem को सॉल्व कर पाएंगे।